आज हम सीखने वाले हैं कि यहाँ पर TradingView के फ्री प्लान में यहाँ पर मैंने दो लेआउट कैसे लगाए हैं। यहाँ पर मैं दो से ज़्यादा लेआउट भी लगा सकता हूँ फ्री प्लान में। तो ये आप कैसे कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर देखिए बैंक निफ्टी का पाँच मिनट वाला चार्ट लगाया हुआ है और यहाँ पर बैंक निफ्टी का पंद्रह मिनट वाला चार्ट लगाया हुआ है। तो ये मैं दोनों फ्री प्लान में कर रहा हूँ, मैंने कोई परचेज नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप भी ये कर सकते हैं और दो से ज़्यादा भी आप लेआउट लगा सकते हैं। वो कैसे लगाना है वो आज हम सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं आपको ले जाता हूँ कि ये मैंने एक ही लेआउट लगाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको यहाँ पर गूगल में जाकर आपको लिखना है कि विवाल्डी ब्राउज़र, ठीक है, विवाल्डी ब्राउज़र का आपको डाउनलोड करना है। तो ये विवाल्डी ब्राउज़र जो है यहाँ पर उसकी साइट आ जाएगी विवाल्डी डॉट कॉम, उसके अंदर आपको जाना है और यहाँ पर आपको जो भी सिस्टम के लिए आपको चाहिए, मतलब कि यहाँ पर अगर आपको विंडोज़ के लिए चाहिए तो वो भी मिल जाएगा, अगर आपको लिनक्स के लिए चाहिए तो वो भी मिल जाएगा, यहाँ पर आपको मैक के लिए चाहिए तो वो भी मिल जाएगा और एंड्रॉयड के लिए चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा। तो ये विवाल्डी ब्राउज़र एकदम सेफ है और बहुत ही अच्छा है और उसमें आप ये फ्री प्लान में आप लेआउट का यूज़ कर सकते हैं। और भी कुछ है जो मैं आपको लाइव यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो आप आ जाइए सीधा विवाल्डी ब्राउज़र में। मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है विवाल्डी ब्राउज़र, तो ये मैंने विवाल्डी ब्राउज़र ओपन कर दिया है। अब मैं ये दोनों हटा देता हूँ और एक नॉर्मल पेज ओपन करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं TradingView में आ जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर कैसे मैंने फ्री प्लान में लेआउट का यूज़ किया है, ठीक है। तो यहाँ पर TradingView में मैं आ गया हूँ और यहाँ पर सर्च करता हूँ बैंक निफ्टी। तो ये बैंक निफ्टी का चार्ट मैंने खोल लिया है। फिर यहाँ पर आपको क्या करना है कि एक और चार्ट आपको खोलना है, जैसे कि यहाँ पर आपको लिखना है TradingView, एक और पेज में आपको बैंक निफ्टी का चार्ट ही खोलना है, ठीक है। ये हो गई दो पेज की बात, मतलब कि यहाँ पर मैंने दो पेज यहाँ पर खोल लिए हैं। एक है यहाँ पर जो पाँच मिनट में है वो मैं आपको पंद्रह मिनट पर सेट करके दिखाता हूँ और यहाँ पर जो पाँच मिनट में है वो पाँच मिनट में ही रख रहा हूँ, ठीक है, ताकि यहाँ पर मैंने जो दोनों पेज को कंबाइन करना है वो यहाँ पर हम कर सके और दोनों पेज लेआउट में हम देख सके, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि कंट्रोल की और शिफ्ट की दोनों को एक साथ प्रेस करके ये दोनों को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर राइट क्लिक करके टाइल टू टैब्स वो आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कि हो गया है, ये साइड जो है वो पाँच मिनट टाइम फ्रेम में बैंक निफ्टी दिखा रहा है और जो इस साइड है राइट साइड यहाँ पर फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में बैंक निफ्टी दिखा रहा है। और एक और बात जो खास है कि यहाँ पर आप इंडिकेटर भी अलग-अलग यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इंडिकेटर में जाकर मैंने यहाँ पर वी वेब लगाया हुआ है, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर मैंने वी वेब सिलेक्ट कर लिया है। और जो 15 मिनट वाला चार्ट है यहाँ पर मैं इंडिकेटर में जाकर देखिए कोई भी दूसरा एक इंडिकेटर ले लेता हूँ, मतलब कि एम ए सी डी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एम ए सी डी ले लिया है। तो दोनों में आप देख सकते हैं कि दोनों में अलग-अलग इंडिकेटर लगाए हुए हैं। यहाँ पर देखिए ये वाला जो लेफ्ट साइड वाला वी वेव वाला इंडिकेटर है वो राइट साइड में नहीं हो रहा है, और जो राइट साइड में एम ए सी डी है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो दोनों में आप अलग-अलग ऑब्जर्व कर सकते हैं। और एक और चीज़ है कि आप इससे ज़्यादा लेआउट कैसे कर सकते हैं, तो ये भी यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं। तो तीसरा जो पेज मैंने यहाँ पर खोला है वहाँ पर भी हम TradingView में बैंक निफ्टी निकालेंगे। तो यहाँ पर TradingView ओपन हो गया है और यहाँ पर बैंक निफ्टी का चार्ट खोल रहा हूँ, ठीक है। और एक और पेज यहाँ पर मैं खोल लेता हूँ और उसमें भी हम TradingView में बैंक निफ्टी का चार्ट हम खोलेंगे। और दोनों में हम अलग-अलग टाइम फ्रेम भी कर लेते हैं। जो पहले में 5 थी, दूसरे में 15 मिनट थी और तीसरे में यहाँ पर हम 1 आवर चार्ट कर लेते हैं। जो चौथा जो पेज है यहाँ पर हम 1 डे का चार्ट कर लेते हैं एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कर लिया है। फिर आपको क्या करना है, चारों को सिलेक्ट करना है, शिफ्ट और कंट्रोल को दबाकर, और यहाँ पर राइट क्लिक करना है और टाइल 4 टैब्स कर देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए चारों लेआउट यहाँ पर आ गए हैं। ये मैं एडवर्टाइजमेंट हटा देता हूँ, यहाँ पर देख लीजिए। और अगर आपको बहुत ज़्यादा जूमिंग लग रहा है, थोड़ी देर के लिए एम एस सी डी में हटा देता हूँ। अगर आपको बहुत ज़्यादा जूमिंग लग रहा है तो आपको क्या करना है, कोई भी एक टैब को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर नीचे देखिए 100% है, वहाँ पर आपको कम कर देना है 80% 70%, तो आपको बहुत अच्छा व्यू मिलेगा। यहाँ पर देखिए दूसरे टैब में जो 1 आवर है वहाँ पर मैंने अभी सिलेक्ट किया हुआ है और वहाँ पर भी मैं 70% कर देता हूँ। फिर यहाँ पर देखिए नीचे 15 मिनट वाला है, वहाँ पर भी 100% है, तो यहाँ पर हम 80% कर लेते हैं। और जो डे कैंडल है वहाँ पर भी हम, तो यहाँ पर देखिए इतना अच्छा व्यू हमें देखने को मिल रहा है। और चारों में खास बात यह है कि आप कोई भी इंडिकेटर लगा सकते हैं, वो भी अलग-अलग। मतलब कि यहाँ पर देखिए 5 मिनट टाइम फ्रेम में हमने वी वेब लगाया हुआ है, तो वो वी वेब वाला इंडिकेटर और कोई चार्ट में नहीं दिख रहा है। अगर आपको दूसरा इंडिकेटर लगाना है, इंडिकेटर लगाना है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए 1 आवर जो है वहाँ पर हम आर एस आई लगा लेते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए नीचे आर एस आई आ गया है और दूसरे कोई चार्ट में वो नहीं जा रहा है। अगर आपको लगाना है तो आप लगा सकते हैं, नहीं लगाना है तो आप नहीं लगा सकते कोई दूसरे चार्ट में। यहाँ पर पंद्रह मिनट में देखिए मैं कुछ और लगा रहा हूँ, मतलब कि मूविंग एवरेज लगा रहा हूँ। तो यहाँ पर मूविंग एवरेज ले लिया है। मूविंग एवरेज नॉर्मल जो नाइन की है वो मैंने यहाँ पर लगाई हुई है और जो डे कैंडल है वहाँ पर हम एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लगाएंगे। तो सब कुछ अलग अलग हो गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने लेआउट का तो यूज़ किया ही है फ्री में, पर उसके साथ हम इंडिकेटर भी अलग-अलग लगा सकते हैं। तो आप यहाँ पर कोई भी इंडिकेटर लगाइए, आपको बहुत अच्छा व्यू देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए पाँच मिनट में वी वेप है, यहाँ पर वन आवर में आर एस आई है, यहाँ पर फिफ्टीन मिनट में मूविंग एवरेज है नाइन की और यहाँ पर डे कैंडल में एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है जो है फिफ्टी की। ठीक है, तो आप कुछ भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने जो बैंक निफ्टी सेट कर रखा था उसको बदल कर हमने यहाँ पर रिलायंस को सब में सेट कर दिया है। तो पाँच मिनट है वहाँ पर हमें रिलायंस मैंने ले लिया है। यहाँ पर देखिए वन आवर है वहाँ पर हमने रिलायंस ले लिया है। यहाँ पर भी देखिए फिफ्टीन मिनट में भी हमने रिलायंस को सेट किया हुआ है और यहाँ पर डे कैंडल में भी हमने रिलायंस को सेट किया हुआ है। तो यहाँ पर हम सब कुछ देख सकते हैं कि पाँच मिनट में वो क्या कर रहा है, फिफ्टीन मिनट में वो क्या कर रहा है, फिर यहाँ पर वन आवर में वो क्या कर रहा है और डे कैंडल में भी वो क्या कर रहा है, और सब कुछ अलग-अलग इंडिकेटर के साथ। तो आज आपको मैं यही बताने वाला था कि ये हम फ्री में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, थैंक यू.